Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याई में हम आपको बताएंगे कि टेली प्राइम में लेजर क्या है और उसे कैसे देखते हैं लेजर के वीडियो दो पार्ट में हैं, पहले पार्ट में हम आपको लेजर के बारे में सामानी जानकारी देंगे और दूसरे पार्ट में लेजर को कॉन्फिगर करके बताएंगे साथ ही बताएंगे लेजर में रहते हुए ट्रांजक्शन से संबंधित क्या काम किये जा सकते हैं यहां हम आपसे कहना चाहते हैं कि यदि आप सफल व्यवसाई या सफल अकाउंटेंट बनना चाहते हैं तो इन दोनों वीडियोस में दी गई जानकारी आपके लिए बहुत ही महतुपून हैं आप इन्हें ध्यान से देखें और प्रैक्टिस भी करें तो चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याई जैसा कि हमने आपको मैनियोल अकाउंटिंग की प्रोसेस के बीच बताया था कि अकाउंट यानि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति विशेश, वस्तू, सेवा या आएवे इत्यादि से संबंधित समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तीथीवार और नियमा नुसार रखे जाते हैं तो उसे खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसी भी खाते के दो पक्ष होते हैं, डेविट साइड यानि नाम पक्ष और क्रेड़िट साइड यानि जमा पक्ष डेविट साइड लेफ्ट की तरफ होता है और क्रेड़िट साइड राइट की तरफ होता है यहाँ पर हम आपको याद दिला दें कि टैली में खाता यानि अकाउंट को ही लेजर कहते हैं अभी तक हम टैली में कमपनी बनाना, लेजर्स बनाना, स्टॉक ग्रुप्स बनाना, स्टॉक आइटम्स बनाना, वाउचर्स में ट्रांजिक्शन्स रिकॉर्ड करना और अन्ले कई महतून बातों के बारे में आपको जानकारी दे चुके हैं इन सब के दोरान ही हमने आपको बताया था कि टैली में हमें सिर्फ लेजर बना कर vouchers की सहायता से transactions record करना होते हैं इसके बाद manual accounting के बाकी सभी काम जैसे leisure posting, trial balance, trading and profit and loss account और balance sheet टैली हमें खुद ही बना कर दे देता है यारी यह सभी काम टैली में automatically reflect हो जाते हैं अब सवाल यह है कि टैली में हमने जिन transactions को vouchers में record किया है उनकी automatic posting तो लेजर में हो गई पर वो transactions संबंधित leisure में कैसे देखे जा सकते हैं तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लेजर को कैसे देखते हैं आगे पढ़ने से पहले हम आपको यह भी याद दिला दें कि इसके पहले वाली वीडियो में हमने reports के अंतरगत आने वाली बहुत ही महतुपून report day book के बारे में बताया था और यह भी बताया था कि इस report पर तीन तरीकों से पहुचा जा सकता है उसी तरह लेजर को देखने के भी दो तरीके हैं पहला reports heading के अंतरगत display more reports में जाएं यहां से accounts books पर जाएं यहां लेजर दिखाई पड़ रहा है चलिए वापस चलते हैं तो चलिए दूसा तरीका भी देख लेते हैं जोकि मुख्य रूप से तब काम आता है जब हम tally में कहीं और काम कर रहे होते हैं और इसी बीच हमें कोई laser देखना हो तो उसके लिए go to पर जाएं देखिए यहां common reports के अंतरगत यह laser vouchers के नाम से दिखाई दे रहा है चलिए वापस gateway of tally पर चलते हैं अब पहले बताय हुए तरीके से एक बार वापस laser पर चलते हैं और कोई laser open करके देख लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं display more reports के लिए d press करेंगे अब account books के लिए a press करें अब यहां दिखाई पढ़ रहे laser के लिए l press करें list of layers आ रही है आप जिस laser को देखना चाहते हैं name of laser के नीचे वो नाम type करें यहां पर हम cache type कर रहे हैं यह देखे cache highlight हो रहा है अब enter press कर दें ऐसा करते ही left side में आपने जो laser select किया था उसका नाम दिखाई पढ़ेगा और right side में उसकी तारी या period दिखाई पढ़ेगा अब आप जिस अवधी के लिए यह laser देखना चाहते हैं f2 press करके वो period type करें हम एक मही से 31 जुलाई तक का period ले रहे हैं यहां एक बाद ध्यान रखें लेजर में period चेंज करने के लिए आप f2 या alter के साथ f2 दोनों short cuts में से किसी का view p.o कर सकते हैं यहां पर कुछ बातों को ध्यान से समझें नीचे के और आप जो opening balance देख रहे हैं वो हमने जो period select किया है उसकी शुरुवात का है जैसे यहां यह एक मई का है current total में आप जो भी amount देख रहे हैं वो इस लेजर में selected period में जो भी amount debit और credit हुए हैं उनका total है और closing balance में आप जो amount देख रहे हैं वो आपने जो period select किया है उसके आखिर का होता है जैसे यहां पर यह 31 जुलाई का है यहां पर एक खास बात ध्यान रखें report देखने के पहले हमेशा उपर period जरूर चेक कर लें कि हमने जो period लिया है report उसी period की है या नहीं क्योंकि कई बार हमसे period change करने में गलती हो जाती है यहां पर हम आपको period बदलने के कुछ shortcut बता रहे हैं पर उसके पहले दो बातें समझना जरूरी है पहली हम shortcut की सहायता से जो भी तारीख लेंगे वो current financial year के लिए होगी जैसे अभी हम 2020-21 यानी 1 April 2020 से 31 March 2021 के बीच काम कर रहे हैं तो यहां जो भी तारीख आएगी वो इसी अवधी के बीच की होगी दूसरी बात चुकि हम Tally के educational version पर काम कर रहे हैं इसलिए हम यहां पर सीमित तारीखों का ही उप्योग कर सकते हैं और वो हैं 1, 2 और 31 मालिजे हम 2 April 2020 से 1 October 2020 तक का लेजर देखना चाहते हैं F2 प्रेस करके From में 2 April के लिए 2A टाइप करके एंटर प्रेस करेंगे और 2 में 1 October के लिए 1 O टाइप करके एंटर प्रेस करेंगे देखे ऐसा करते ही 2 April 2020 से 1 October 2020 की रिपोर्ट आ गई है अमालिजे हम April से लेकर March तक सभी माह की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो उसके लिए बगएर तारिक के सिर्फ माह टाइप करना होगा जैसे हम From में April के लिए A और 2 में March के लिए M टाइप कर रहे हैं देखे ऐसा करते ही April से मार्श तक यानि पूरे Financial Year की रिपोर्ट आ गई है इस पर एक confusion हो सकता है कि यदि हम ऐसे महिनों की रिपोर्ट देखना चाहते हैं जिनका शुरुवाती अक्षर एक जैसा है जैसे January, June और July यह सब ही J से शुरू होते हैं तो इनके लिए क्या टाइप करेंगे तो हम आपको बता देते हैं कि January के लिए J, June के लिए J-U-N, और July के लिए J-U टाइप करेंगे और इसे तरह March के लिए M, और May के लिए M, A, Y टाइप करना होगा यदि आपकी कंपनी पिछले कई वर्षों से बनी हुई है और आप किसी पिछले Financial Year का लेजर देखना चाहते हैं तो आपको तारीख के साथ Financial Year भी टाइप करना होगा जैसे कि हम Financial Year 2017-18 का लेजर देखना चाहते हैं तो F2 प्रेस करके 1 April 2017 से 31 March 2018 टाइप कर रहे हैं यह देखिए हमारे टाइप किये गए पीरेट के रिपोर्ट आ चुकी है अब चूंकि इस अवधी में हमारी कंपनी थी ही नहीं इसलिए यहां रिपोर्ट में कुछ नहीं आ रहा है हम फिर से पीरेट चेंज कर लेते हैं यहां पर हम आपको बता दें कि Manual Accounting के बीच हमने आपको जर्नल से अकाउंट्स में पोस्टिंग करना बताया था और पोस्टिंग के बाद अकाउंट्स किस तरह के दिखते हैं यह भी बताया था उसी का एक नमूना हम आपको यहां भी बता रहे हैं देखिए Manual Accounting में अकाउंट यानि लेजर इस तरह का दिखाई पड़ता है और टैली में लेजर इस तरह से दिखाई देता है दोनों ही लेजर में उनसे संबंदित सभी लेंदेन यानि ट्रंजेक्शन्स तिथी वार रखे गए हैं दोनों में दो पक्षें एक डेट और एक क्रेडिट दोनों ही लेजर में आप देख सकते हैं कि उनने किस प्रकार के लेंदेन हुए हैं कुल कितना रुपया आया है, कितना गया है, और अब उस account में क्या balance है, तोनों में सिर्फ थोड़ा ही फर्क है और वो है presentation का, इस वीडियो में आपने जाना कि लेजर क्या है, और टैली में लेजर कैसे देखते हैं, इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको लेजर को configure करना, और लेजर में रहते हुए, transaction से संबंदित क्या काम किये जा सकते हैं, ये बताएंगे,